हेलो बच्चों, chouhaniya Education चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं सामाजिक विज्ञान अभ्यास प्रश्न पत्र 2023 जो आपके प्री बोर्ड में आपने हल किए हैं, उनका संपूर्ण हल सहित एक से तेईस तक प्रश्नों के संपूर्ण हल जो है सेट बी का इस वीडियो में हल करने वाले हैं। जो जो प्रश्न आपसे नहीं बने उसका सही आंसर आप जो है यहाँ से लिख सकते हैं और इसी सेट से आप परीक्षा की तैयारी करें। परीक्षा में इन सेटों में से ही, चार सेटों में से ही परीक्षा में प्रश्न पूछे जाने हैं, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, इन सेटों को हल करें। इससे पूर्व अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक एवं शेयर ज़रूर करें, जिससे कि आपके, आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सकेगी। एवं हम देखेंगे अभ्यास प्रश्न पत्र 2023 कक्षा दसवीं विषय सामाजिक विज्ञान सेट बी, समय तीन घंटे पूर्णांक पचास अंक है। निर्देश दिया हुआ है, सभी प्रश्न अनिवार्य है। प्रश्न क्रमांक एक से पाँच तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, जिसमें सही विकल्प छः अंक, रिक्त स्थान छः अंक, सही जोड़ी छः अंक, सत्य असत्य छः अंक, एक शब्द वाक्य में उत्तर जो है आपको देना है। प्रश्न क्रमांक छः से तेईस तक के सभी प्रश्नों के आंतरिक विकल्प दिए हुए हैं। प्रश्न क्रमांक छः से अति लघुत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक जो है आवंटित है। और प्रश्न क्रमांक अठारह से लघुत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के लिए तीन अंक हैं। प्रश्न क्रमांक इक्कीस से तेईस तक विशेष विश्लेषणात्मक प्रश्न है, प्रश्न के लिए चार अंक आवंटित है। शब्द सीमा इसके लिए एक सौ बीस शब्द है। प्रश्न क्रमांक तेईस भारत के मानचित्र पर आधारित प्रश्न है, प्रश्न के लिए चार, चार अंक आवंटित है। और प्रश्न क्रमांक तेईस को भारत के मानचित्र में दर्शाकर उत्तर पुस्तिका में संलग्न कीजिए, ये आपके लिए निर्देश है। अब देखेंगे हम सही विकल्प का चयन कीजिए, तो यहाँ पर एक एक अंकों के छः प्रश्न हैं, छः अंकों के यहाँ पर हल हो जाएंगे। देखेंगे हम बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा, तो ये चार ऑप्शन में से एक सही है। इसके लिए उत्तर माला भी हम यहाँ पर देख सकते हैं, जो बोर्ड की वेबसाइट से हमने इसमें जो है आपकी सुविधा के लिए यहाँ हमने इसमें डाला है। आदर्श उत्तर माला अभ्यास प्रश्न पत्र सामाजिक विज्ञान सेट बी, सही विकल्प के उत्तर यहाँ पर से सही आप देख सकते हैं। आपको अगर यहाँ जो है यहाँ पर अगर आपको सही समझ में नहीं आ पाता है तो, तो देखेंगे हम बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा? तो ये चार ऑप्शन में से एक सही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा। सेकंड है, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? तो यहाँ पर गेहूँ, चार ऑप्शन में से गेहूँ सही है। तीसरा है, कच्चे माल के आधार पर उद्योग कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार के होते हैं, ब इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद में अगला है, साइमन कमीशन भारत कब आया? तो कब आया था? 1928 को। तो स वाला जो है ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। फिर है अगला, यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो द इसका बेल्जियम में है, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? तो सन 1935 में हुई थी, ब इसका सही आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार हम देखेंगे यहाँ पर प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। भारतीय वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया, तो यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर आप लिख देंगे। सेकंड है, भारतीय रेल परिवहन को 16 रेल प्रखंडों में संकलित किया गया है, 16 यहाँ पर लिख देंगे। अब यहाँ कोलकाता में देश की पहली जूट मिल लगने वाला एक जो है लगाने वाला था, तो कौन था? यहाँ पर हम एक व्यापारी जॉर्ज ऑकलैंड स्कॉटलैंड, ये यहाँ पर रिक्त स्थान में भरना है। फिर खालिस्तान दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, भारत जो है, भारत जो है दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। अगला है, आर्थिक विकास से जनता के खालिस्तान स्तर में जी वृद्धि होती है तो जीवन स्तर में वृद्धि होती है। अगला है, मधुमक्खी पालन खालिस्तान क्षेत्र में आता है तो प्राथमिक क्षेत्र में आता है। तो इस प्रकार से हम यहाँ उत्तर माला में भी इनके जो है उत्तर देख सकते हैं। इसके बाद देखेंगे हम अगला प्रश्न है, उत्तर माला देखें हम यहाँ पर दिया हो रिक्त स्थान में क्या क्या भरना था, उन्नीस सौ बहत्तर, सोलह और ये प्राथमिक यहाँ पर हम थोड़ा सुधार लें, तीसरे में सेठ हुकम चंद यहाँ लिख देंगे। सही जोड़ी का मिलान भी हम यहाँ पर देख लेंगे, एक शब्द का उत्तर भी यहाँ पर देख लेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं दूस-, तीसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न क्या है, सही जोड़ियाँ बनाइए। तो श्रीलंका गृह युद्ध का अंत रा से मिला देंगे 2009 में। भारत छोड़ो आंदोलन ई से मिला देंगे 1942 में। भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र द से मिला देंगे अठारह वर्ष। अगला है ओलंपिक गेम, तो आ से मिला देंगे मैक्सिको सिटी। भारत में ब से मिला देंगे लोकतांत्रिक सरकार। अगला है सार्वजनिक क्षेत्र, सा से मिला देंगे सरकार के स्वामित्व वाले क्षेत्र। इस प्रकार सही जोड़ी हल हो जाती है। इसके बाद देखेंगे एक शब्द या, या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो यहाँ पर देखेंगे हम बॉक्साइट किस उद्योग के लिए कच्चा माल प्रयुक्त होता है, तो एल्युमिनियम उद्योग के लिए। हम उत्तर माला में भी यही देखेंगे। फिर सेकंड है राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण व रखरखाव किस विभाग के अधिकार क्षेत्र में आता है, तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अधिकार क्षेत्र में आता है। फिर तीसरा है I am F का पूरा नाम लिखिए, तो इसमें पूरा नाम क्या लिखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इंटरनेशनल मॉनिटर। तो ये हम यहाँ पर लिख देंगे। फिर अगला है औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुई थी, तो औद्योगिक औद्योगिक यहाँ पर क्या लिखेंगे, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कहाँ हुई थी, इंग्लैंड में हुई थी, यहाँ इंग्लैंड लिख देंगे। फिर अगला है वंदे मातरम गीत की रचयिता कौन थे, तो कौन थे, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय थे। फिर बहुराष्ट्रीय कंपनी द्वारा किए गए निवेश को क्या कहा जाता है, विदेशी निवेश कहा जाता है। इस प्रकार से एक एक अंकों के छः अंक के प्रश्न जो है आप हल हो जाते हैं। अगला देखेंगे हम सत्य असत्य लिखिए। तो पहला है कांडला बंदरगाह एक ज्वारीय पत्तन है, ये सत्य है। अगला है बिना किसी परिश्रम के काम करना कहलाता है, ये असत्य है। रेडर फैक्स नामक पशु रोग अमेरिका में फैला था, ये सत्य है। सन 1804 की नागरिक संहिता को आमतौर पर हिटलर की संहिता के नाम से जाना जाता है, ये असत्य है। पांचवा है लोकतंत्र की सफलता में अशिक्षा बाधक नहीं है, ये असत्य है। अगला है प्रति व्यक्ति आय की गणना सभी देशों के लिए डॉलर में की जाती है, ये सत्य है। अगला प्रश्न है हमारा छठवां, जैव और अजैव संसाधन किसे कहते हैं अथवा सतत पोषणीय विकास से क्या आशा है, ये दो दो अंकों के प्रश्न हैं। तो इनके उत्तर को हम देखेंगे। यहाँ पर छठवें प्रश्न का उत्तर क्या है, छठवें प्रश्न का उत्तर हम देखें, ये सारे प्रश्नों का उत्तर माला में यहाँ पर दिया हुआ है। तो छठवां प्रश्न का उत्तर देखिए आप, अजैव संसाधन, इन संसाधनों की प्राप्ति जैव मंडल से होती है और इनमें जीवन व्याप्त है। अजैव संसाधन वे संसाधन जो निर्जीव वस्तु से बने हुए हैं अजैव संसाधन कहलाते हैं। अथवा अस्पा दिया गया था इसका कि ऐसा विकास जो पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए और वर्तमान विकास की प्रक्रिया भविष्य की पीढ़ियों की अवहेलना न करे को सतत विकास, सतत पोषणीय विकास कहा जाता है। इसी प्रकार हम छठवां प्रश्न जो है, यहाँ पर छठवां प्रश्न का उत्तर हम देख सकते हैं। सातवां प्रश्न का, सातवां प्रश्न क्या था, सातवां प्रश्न हमारा ये था कि मृदा अपरदन किसे कहते हैं अथवा भूमि निम्नीकरण की समस्या को दूर करने में कोई दो उपाय लिखिए। तो यहाँ देखेंगे हम, भूमि की ऊपरी सतह पानी या हवा के कारण एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है, जिसे मृदा अपरदन या मिट्टी का कटाव कहते हैं। इसके अथवा में दिया था सतत पोषण के विकास से क्या आशय है, तो यहाँ पर क्या आशय देखेंगे, वनो वनोरोपण करके चारागाह के उचित प्रबंधन या पशु चारण नियंत्रण से। ये साधु प्रश्न का दोनों प्रश्न हल हो जाते हैं। आठवां प्रश्न है, भारत की मुख्य खाद्य फसल का नाम लिखते हुए इनके उत्पादन क्षेत्र को लिखिए। तो हम देखेंगे भारत की मुख्य खाद्य फसल चावल है और यह उत्तर और उत्तर मैदानी, उत्तर पूर्वी मैदानी क्षेत्रों और डेल्टाइक के प्रदेशों में उगाई जाती है। इसके अथवा में पूछा गया था गहन जीविका कृषि से क्या आशय है, तो इसका उत्तर देखिए, गहन जीविका कृषि उस क्षेत्र में की जाती है जहां पर भूमि पर जनसंख्या का दबाव अधिक रहता है और इसमें अधिक मात्रा में जैव रासायनिक निवेशकों और सिंचाई का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद नौवां प्रश्न है जो पूछा गया था कि आधारभूत उद्योग क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। तो देखिए आप इसके उत्तर को, वे उद्योग जो अन्य उद्योगों के आधार होते हैं और उनके निर्माण तथा संचालन के काम में आते हैं उन्हें आधारभूत उद्योग कहा जाता है, जैसे लोहा इस्पात उद्योग आदि। अथवा देखिए आप, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में उद्योगों में कोई दो योगदान लिखिए। तो उद्योगों का राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में योगदान देखिए आप, उद्योगों से उत्पादन में वृद्धि होती है जिससे प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती है और जीवन स्तर उन्नत होता है। दूसरा है रोजगार के साधनों में वृद्धि होती है तथा मानव संसाधन पुष्ट होते हैं। ये दो प्रकार के उदाहरण जो है उद्योगों से योगदान जो है अर्थव्यवस्था के लिए है। इसके बाद प्रश्न दसवां है, डिजिटल भारत क्या है समझाइए। अथवा तो हम डिजिटल भारत क्या है इसका उत्तर देख लेते हैं। डिजिटल भारत ज्ञान आधारित परिवर्तन के लिए भारत को तैयार करने के लिए एक विशाल कार्यक्रम है। इसमें अथवा में पूछा गया था कि सड़क परिवहन के कोई दो महत्व लिखिए। तो इसमें देखिए आप, नंबर एक, सड़कें बनाने की लागत कम पड़ती है। सड़कों का निर्माण अधिक साल ढाल वाले क्षेत्रों में पहाड़ियों पर भी आसानी से किया जा सकता है। तीसरा है, छोटी दूरी के लिए सड़क मार्ग से जाने में कम खर्चा पड़ता है। चौथा है, सड़कों के कारण घर घर तक सामान और सेवाएं पहुंचना संभव हो पाता है। इसमें से आपको कोई दो लिखना था, तो इस प्रकार से हम उत्तर को लिख देंगे। प्रश्न ग्यारहवा है, राजमार्ग से क्या आशा है। तो राजमार्ग से क्या आशा देखेंगे हम, राज्यों की राजधानियों को जिला मुख्यालय से जोड़ने वाली सड़क राजमार्ग कहलाते हैं। इस प्रकार से इसको उत्तर लिख देंगे। अगला है अथवा में इसका स्वर्णिम चतुर्भुज महा जाता है, तो इसका उत्तर देखें हम, भारत सरकार ने दिल्ली को, दिल्ली कोलकाता, चेन्नई, मुंबई, दिल्ली को जोड़ने वाली सिक्स लाइन वाली महाराजमार्गों की सड़क योजना प्रारंभ की, जिसके दो गलियारे प्रस्तावित हैं। पहला उत्तर दक्षिण गलियारा जो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक है और दूसरा पूर्व पश्चिम गलियारा जो सिल्वर से पोरबंदर को जोड़ता है। तो इस प्रकार से इसके उत्तर को लिख देंगे। इसके बाद बारहवां प्रश्न है, आयात शुल्क किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर देखें आप, आयात शुल्क किसी दूसरे राष्ट्र से आने वाली चीज़ों पर वसूल किया जाता है, किया जाने वाला शुल्क है, आयात शुल्क कहलाता है। शुल्क दूसरे देश से जो वस्तुएं आते हैं उन पर लगाया जाता है। इसके बाद इसमें पूछा गया है कि गिरमिटिया मजदूर किसे कहते हैं? तो यहाँ पर उत्तर देखें हम, अनुबंध मजदूर को ही गिरमिटिया मजदूर कहा जाता है। उन्नीसवीं सदी में भारत से दूसरे देशों में काम कराने के लिए मजदूरों को ले जाया जाता था, जिन्हें गिरमिटिया की संज्ञा दी गई है। इसे नई दास प्रथा के रूप में वर्णित किया जाता है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न तेरहवा, जाबर को है। तो देखें हम, इन्हें अलग अलग इलाकों में सरदार या मिस्त्री आदि भी कहते हैं। उद्योगपति ने मजदूरों की भर्ती के लिए प्राय एक जाबर रखते थे। जाबर कोई पुराना विश्वस्त कर्मचारी होता था। फिर इसके बाद अथवा में पूछा गया है कि ईटी पाल कौन था? तो यहाँ पर हम देखें उत्तर इसका, ईटी पाल एक लोकप्रिय म्यूजिक कंपनी का प्रकाशक था, जिसमें उन्नीसवीं सदी में संगीत की एक किताब प्रकाशित की गई थी। इसके बाद देखें चौदहवा प्रश्न हम, पंचांग किसे कहते हैं? तो उत्तर देखें हम, चांद सूरज की गति, ज्वार भाटा के समय और लोगों के दैनिक जीवन से जुड़ी कई अहम जानकारी देने वाला वार्षिक प्रकाशन पंचांग कहलाता है। अथवा में पूछा गया है कि पांडुलिपियां क्या थी? तो उत्तर देखें हम, पांडुलिपियां या मुद्रण के पहले लिखित ज्ञान का माध्यम ही माध्यम थी। यह ताड़ के पत्तों पर यहाँ से बने कागज पर नकल करके बनाई जाती थी। इसके बाद देखें हम पंद्रहवा प्रश्न, तो चैत बुक से क्या आशा है? तो यहाँ पर देखेंगे हम, पॉकेट बुक के आकार की किताबों के लिए चेक बुक चेक बुक शब्द प्रयोग किया जाता था। इन इन आमतौर पर फेरी बेचने वाले बेचते थे, फेरी वाले बेचते थे। यह सोलहवीं सदी की मुद्रण क्रांति के समय लोकप्रिय थी। इसके बाद अथवा है, निरंकुशवाद से क्या आशा है? तो देखेंगे निरंकुशवाद राजकाज की ऐसी व्यवस्था है जिसमें किसी एक व्यक्ति को संपूर्ण शक्ति प्राप्त हो और उस पर न कानूनी पाबंदी लगी हो और न ही संवैधानिक पाबंदी हो। इसके बाद प्रश्न सोलह हम देखें तो प्रश्न सोलह क्या है, सेवा क्षेत्र को उदाहरण सहित समझाइए। तो तृतीय क्षेत्र की गतिविधियों से वस्तुओं के स्थान पर सेवाओं का सृजन होता है, जिसे हम सेवा क्षेत्र भी कहा जस कह सकते हैं। उदाहरण के लिए संचार, परिवहन, व्यापार आदि। इस प्रकार से उत्तर को हम लिख देंगे। इसके बाद देखिए इसमें अथवा में दिया था महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम क्या है। तो केंद्र सरकार ने भारत के 625 जिलों में काम का अधिकार लागू किया, कानून का अधिकार लागू बनाया, जिसके तहत ग्रामीण क्षेत्र में 100 दिन के रोजगार की गारंटी दी जाती है। सत्रहवां प्रश्न है, व्यापार अवरोधक क्या है, समझाइए। तो सरकार द्वारा माल व सेवाओं के अंतर्राष्ट्रीय आदान प्रदान पर प्रतिबंध लगाना व्यापार अवरोधक कहलाता है। इस प्रकार से उत्तर लिख देंगे। इसके बाद अथवा में दिया था प्रश्न, बहुराष्ट्रीय कंपनियों से आप क्या समझते हैं? तो एक बहुराष्ट्रीय कंपनी वह कंपनी है जो एक से अधिक राष्ट्रों में उत्पादन करती है। यह कंपनियां बड़े पैमाने पर उत्पादन करते हैं और उत्पादित वस्तुओं को अनेक देशों में भेजते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनी के लिए उत्पादन की लागत कम होती है, इसलिए यह अधिक लाभ कमाते हैं। प्रश्न 18 देखें हम यहाँ से तीन नंबर वाले प्रश्न शुरू हो जाते हैं। प्रश्न 18 क्या है, दो जैव विविधता क्या है, यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, समझाइए। तो उत्तर देखेंगे, जैव विविधता में अनेक प्रकार के पेड़ पौधे, जीव जंतु अथवा मनुष्य के अनेक जातियाँ अनेक जातियाँ एवं उपजातियाँ पाई जाती है। विविध प्रकार के वन एवं जीव जंतु की उपस्थिति को ही जैव विविधता कहा जाता है। इसमें अथवा में पूछा गया था कि भारत में वनों को कितने वर्गों में बांटा गया है, समझाइए। वनों को तीन भागों में बांटा गया है। नंबर एक आरक्षित वन, नंबर दो रक्षित वन, नंबर तीन अवर्गीकृत वन। इनको हम विस्तार से और लिख सकते हैं, तो आप इनको अपने शब्दों में लिख सकते हैं। इसके बाद उन्नीसवां प्रश्न है, संघीय शासन व्यवस्था क्या है, समझाइए। तो यह सरकार दो या दो स्तरों वाली होती है। अलग अलग स्तर की सरकारें एक ही नागरिक समूह प्रशासन करती है, जिसे संघीय शासन प्रणाली कहा जाता है। संविधान के मौलिक प्रावधानों को किसी एक स्तर की सरकार अकेले नहीं बदल सकती, ऐसा केवल संघीय सरकार व्यवस्था में होता है। इस प्रकार से लिख देंगे। इसका अथवा में था कि केंद्र और राज्यों में सत्ता का विभाजन कैसे हुआ, समझाइए। तो केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता का विभाजन निम्न सूचना द्वारा दिया गया है। संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, इनको हमको अलग अलग विस्तार से समझाना है। ये तीन अंकों का प्रश्न है। इसके बाद प्रश्न बीस है, स्व सहायता समूह किन चीज़ों के लिए ऋण देता है? तो स्व सहायता समूह निम्नलिखित चीज़ों के लिए ऋण देता है। नंबर एक, विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं के लिए एक उचित दर पर निर्भर मिलता है। दूसरा है, कार्यशील पूंजी की जरूरत जैसे बीज, खाद, बांस और कपड़े खरीदने के लिए। तीसरा है, घर बनाने, सिलाई की मशीन लेने, हथकरघा, पशु खरीदने इत्यादि के लिए। चौथा है, संपत्ति खरीदने के लिए। इस प्रकार से ऋण देता है। अथवा में पूछा गया है कि औपचारिक एवं अनौपचारिक क्षेत्र के ऋण में कोई तीन अंतर बताइए। तो यहाँ पर हम कोई तीन अंतर देखें। औपचारिक क्षेत्र में, इस क्षेत्र में बैंक और सरकारी समितियाँ आती है। दूसरा, अनौपचारिक क्षेत्र काम कम ब्याज दर पर ऋण उपलब्ध कराते हैं। तीसरा, औपचारिक क्षेत्र कारण के कारण महंगा नहीं होता है। अनौपचारिक क्षेत्र देखें हम तो अनौपचारिक क्षेत्र में अनौपचारिक क्षेत्र के ऋण साहूकार, व्यापारी, मालिक, रिश्तेदार, दोस्त आदि से लिए जा सकते हैं। दूसरा है अनौपचारिक क्षेत्र का ऋण में ब्याज दर अधिक होती है। तीसरा है वह ऋण अनौपचारिक औपचारिक की तुलना में महंगे होते हैं। प्रश्न इक्कीस है, असहयोग आंदोलन के कोई चार कारणों को समझाइए। तो यहाँ पर देखें हम असहयोग आंदोलन के चार कारण। नंबर एक, जलियांवाला बाग हत्याकांड। नंबर दो, रोलेट एक्ट है। नंबर तीन, ब्रिटिश सरकार की वादा खिलाफी। नंबर चार, स्वराज की प्राप्ति। इनको आपको बहुत विस्तार से अपने शब्दों में और अधिक से अधिक शब्दों में आप लिख सकते हैं। इसके बाद अथवा में दिया हुआ है जलियांवाला बाग हत्याकांड क्या था समझाइए। तो हम देखेंगे इसको। उत्तर, रोलेट अधिनियम मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में लागू किया गया था। विरोध में पूरे देश में आवाज़ उठी। पंजाब में भी रोलेट अधिनियम का विरोध हुआ। पंजाब में ब्रिटिश सरकार ने अनेक जगहों पर लाठी गोली चलाई। 10 अप्रैल को कांग्रेस के दो प्रतिभाशाली नेता डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू गिरफ्तार किए गए और उन्हें जेल भेज दिया गया। विरोध में गिरफ्तारी के विरोध में अमृतसर के जलियांवाला बाग में बाग में 13 अप्रैल को बैसाखी के दिन एक सभा हुई। जैसे ही सभा प्रारंभ हुई, जनरल डायर नामक एक सैनिक अधिकारी ने सभा को किसी भी प्रकार की चेतावनी दिए बिना अपने सैनिक को सभा की भीड़ पर गोली चलाने का आदेश दे दिया। सैनिकों ने भीड़ पर गोली चलाने चलाई, जिसके परिणाम स्वरूप लगभग 800 से अधिक व्यक्ति मारे गए और दो लोग घायल हो गए। जलियांवाला कांड से जनता में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध व्यापक असंतोष की भावना जागृत हुई और यहीं से असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ। इसके बाद देखेंगे प्रश्न बाईस। प्रश्न प्रश्न इक्कीस जो है चार अंकों का है, प्रश्न बाईस भी चार अंकों का है। तो हम देखेंगे प्रश्न बाईस क्या है, राजनीतिक दलों के कोई चार कार्यों का वर्णन कीजिए। तो राजनीतिक दल के चार कार्य देखिए। नंबर एक, चुनाव लड़ना। नंबर दो, नीतियों और कार्यक्रम को मतदाता के सामने रखना। नंबर तीन, कानून का निर्माण करना। नंबर चार, सरकार बनाना और चलाना। नंबर पाँच, विरोधी पक्ष की भूमिका निभाना। उपरोक्त में से कोई चार वर्णन आप अपने शब्दों में कर सकते हैं। इसके बाद देखेंगे हम राजनीतिक दलों के सामने निम्नलिखित चुनौतियाँ। तो यहाँ पर राजनीतिक दलों के सामने आने वाली कोई चार चुनौतियों को वर्णन कीजिए। तो निम्नलिखित चुनौतियाँ क्या है? देखिए, नंबर एक, राजनीतिक दलों के सामने सबसे पहली चुनौती है कि लोकतंत्र में केवल कुछ नेताओं के हाथों में ही सारी ताकत है। लोकतंत्र में आवश्यक है कि कोई भी फैसला लेने से पहले कार्यकर्ताओं से परामर्श किया जाए, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। राजनीतिक दलों में नियमित बैठक नहीं होती है और न ही इसके आंतरिक चुनाव होते हैं। वे कार्यकर्ता से सूचना साझा नहीं करते और इसका हानिकारक परिणाम जनता को भुगतना पड़ता है। सेकंड है, अधिकतर नेता राजनीतिक में ऊंचे ऊंचे पदों पर अपने करीबी रिश्तेदारों और नज़दीकी सदस्यों को स्थान दे देते हैं। इस प्रकार यह स्थिति सामान्य कार्यकर्ताओं के साथ अन्याय की स्थिति होती है। यह पूरी तरह से लोकतंत्र के विरुद्ध है। कई बार देखा जाता है कि अनुभवहीन लोग ऊंचे ऊंचे पड़ाव पर आसीन होते हैं। भारत की राजनीति में यह प्रवृत्ति प्रचलित है। तीसरा कारण है, कई बार राजनीतिक दल चुनाव जीतने जीतने के लिए धन और बल का भी प्रयोग करते हैं। इसके लिए भी अपराध और अपराध अधिकारियों का भी सहारा ले लेते हैं, अपराधियों का भी सहारा ले लेते हैं, लेने से परहेज नहीं करते हैं। साथ ही किसी धनवान व्यक्ति और कंपनी के प्रभाव में भी आ जाते हैं, जिससे दल को उस व्यक्ति विशेष और कंपनी के अनुसार नीतियाँ निर्धारण करनी पड़ती है। इस तरह कार्य लोकतंत्र के विकास को रोकते हैं और दल के भीतर अच्छे नेताओं के महत्व को कम करते हैं। अगला कारण है कि आज के युग में दलों के बीच वैचारिक अंतर कम होता जा रहा है। दलों के बीच वैकल्पिक हीनता के स्थिति, भिन्न भिन्न पार्टियों की नीतियाँ और सिद्धांत भिन्न भिन्न जो है विकल्प हीनता की स्थिति है। भिन्न भिन्न पार्टियों की नीति और सिद्धांत भिन्न भिन्न होती है, परंतु आजकल बड़ी राजनीतिक पार्टियों की नीतियाँ में बहुत कम अंतर रह गया है। जैसे कांग्रेस, समाजवादी पार्टी तथा बहुजन समाजवादी पार्टी आदि की नीतियों में कोई विशेष अंतर नहीं है। अतः जनता के लिए विकल्पों का चुनाव सीमित है। तो इस प्रकार से हम कारण को दर्शा देंगे। अगला प्रश्न है हमारा तेईस है कि भारत के मानचित्र पर निम्नलिखित लोह अयस्क के केंद्रों को दर्शाइए। क्या क्या? गोवा, कुद्रेमुख, बेलाडीला, मयूरभंज। तो यहाँ हम तेईस के उत्तर और अथवा में दिया कि भारत के मानचित्र पर निम्नलिखित परमाणु संयंत्रों के स्थानों को दर्शाइए। काका काकरा पारा परमाणु संयंत्र, रावत भाटा परमाणु संयंत्र, कलपक्कम परमाणु संयंत्र, नरोरा परमाणु संयंत्र। तो इन सबको हम भरेंगे, देखेंगे। नरेरा यहाँ पर है परमाणु संयंत्र, रावत भाटा, मयूरभंज, गोवा, काकपारा और बेलाडीला। इस प्रकार से हम मानचित्र के कलपक्कम, कुद्रेमुख और भारत के मानचित्र में इस प्रकार से हम यहाँ पर भर करके और यहाँ पर बिंदी रख देंगे जहाँ पर जो स्थान है। तो इस प्रकार भारत के मानचित्र को हम हल कर लेंगे। ये मानचित्र चार अंकों का है। तो इस प्रकार हमारे सारे एक से तेईस तक प्रश्न हल हो जाते हैं। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह अन्य सेट और अन्य विषय के सेटों को हल करने के लिए चैनल में बने रहें। धन्यवाद।